मैं मीरा पाठक, ज्वाला देवी परिसर, सरस्वती शिशु मंदिर, सिविल लाइंस, प्रयागराज, Vidya Bharti Kashi Prant YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। सभी बच्चों को नमस्ते। सब लोग हाथ जोड़िए, नमस्ते करिए। वेरी गुड बच्चों, अभी हम लोगों ने कल परसों इसके पहले जो एक हफ़्ते से जो भी क्लास में देख रहे हैं, समझ रहे हैं और उसके विषय में बहुत सारी बातें सुन रहे हैं, ये सारी बातें कितने लोगों ने अपने घर में जाके बताई है? सबने? कल तो कोई एक्सरसाइज दिया नहीं गया था, तो कल आप लोग बताए क्या? अच्छा, क्या बताए, किसके विषय में बताए? त्योहार के विषय में? अरे वाह, वेरी गुड। सबने बताया होली, दीपावली, दशहरा, वेरी गुड। सारे बच्चों के लिए आपने जाके त्योहार के विषय में माँ को बताया, इसलिए सारे बच्चों के लिए क्लैपिंग, मैम ने ताली बजाई। चलिए अब सब लोग अपनी हिंदी की पुस्तक निकालिए। आपके हिंदी की पुस्तक का क्या नाम है? बांसुरी भाग एक। अरे वाह, तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कौन सी पुस्तक है ये। अ से अनार वाली? हाँ, अ से अनार वाली तो है, लेकिन बच्चों इसको हम लोग हिंदी की पुस्तक कहते हैं। हाँ, ये कौन सी पुस्तक है? हिंदी की पुस्तक बांसुरी भाग एक। अब आज आइए देखते हैं कि इसमें हम लोगों को क्या देखना है, कौन सी पिक्चर आ रही है और हमें क्या सुनना और समझना है। ये देखिए क्या आया बुक में, देखिए जो आपके बुक में है वही यहाँ पर है क्या? है? हाँ, क्या है ये? अनार। वेरी गुड। आपको कैसे पता कि ये अनार है? अच्छा, खाते हैं? हाँ, और और कैसे पता चला? वेरी गुड, आपने पहले से देखा था पुस्तक में। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वेरी गुड। चलिए तो देखिए बच्चों, ये है अ से अनार। जैसा कि हम लोग इसके पहले भी पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं कि फल होते हैं, फल में जो इसमें नाम आया था उसमें अनार भी आया था। बहुत सारे फल होते हैं। ये अ से अनार है, लाल रंग का होता है, इसमें बहुत सारे दाने होते हैं, लाल लाल होते हैं। एक चीज और बताएँ, हम लोगों के पुस्तक में अभी आप जैसे समृद्धि ने बताया, जैसे तनिष्का ने बताया, वेदांश ने बताया कि आप लोगों ने पुस्तक में ये सब कुछ देखा है। तो आप देखे होंगे कि अ से अनार, आ से आम, ई से इमली। बच्चों, इसको हम लोग स्वर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्वर। अभी जब हम लोग धीरे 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 इसको देखेंगे, समझेंगे ना, तो मैं आगे बताऊँगी आपको कि हिंदी में स्वर और व्यंजन दो चीजें होती हैं। लेकिन अभी आप छोटे हैं तो आपको हम थोड़ा थोड़ा बताएँगे। ये है स्वर। अब स्वर का पहला अक्षर अ होता है। अ से अनार। अनार में मीठे मीठे दाने होते हैं, इसको हम लोग खाते भी हैं। जब हम बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर हमको बताते हैं कि अनार का आप जूस पीजिए और हेल्दी हो जाइए, स्वस्थ हो जाइए। और हम लोगों के शरीर में अनार जैसा ही बहुत अच्छा सा, बढ़िया सा स्वस्थ होने वाला ब्लड भी आता है। ब्लड को हिंदी में क्या कहते हैं? खून। वेरी गुड। अ से अनार। अब देखिए क्या आ गया, आ से आम। आम फलों का राजा। इसके पहले भी हम लोगों ने आम के लिए बहुत सारी चीजें सुनी है, मैम ने बहुत सारी चीज बताई है ना आपको। आम से क्या होता है, आम कैसा लगता है, आम से क्या बनता है, किस रंग का होता है। तो अ से अनार, आ से आम। ये देखिए क्या आ गया, ई से इमरती। हाँ, सब लोग ताली बजाइए एक बार। इमरती आ गया, अभी हम लोग खाएँगे। वेरी गुड। ई से इमरती। जब हम लोगों का जन्मदिन भी होता है, कहीं हम लोग घूमने जाते हैं, कहीं मेला लगता है, कभी माँ किसी पूजा में भी कहती हैं कि मेरा बेटा, मेरी बेटी फर्स्ट आ जाएगी तो भगवान जी आपको मिठाई चढ़ाएँगे, तो आपको पसंद है ना इमरती, तो माँ पापा से इमरती मंगाती हैं। मीठा होता है, इसको सीरे में डुबाया जाता है और हम लोग इसको खाते हैं। एक होता है जलेबी और इसको कहते हैं इमरती। ई से इमरती। अब ये देखिए, इसको देखें क्या आप लोग, क्या है ये? क्या है? पत्थर? नहीं, पत्थर तो है, लेकिन वैसे इसको कहते क्या है? इसको कभी आप लोगों ने देखा ऐसे सुंदर से साइज में सजा रहता है कहीं, या घर में भी हम लोग इसको रख के कभी सामान रखते हैं? हाँ, वेरी गुड, ईंट है ना, इसको ईंट कहते हैं। जिस विद्यालय में हम पढ़ रहे हैं वो बिल्डिंग, वो घर किस चीज से बनता है? ईंट से बनता है। ईंट, सीमेंट, बालू। तो अभी हम लोगों को क्या जानना है?
इसको हम लोग बड़ी ई और छोटी ई भी कहते हैं। ये बड़ी ई है, इमरती वाले को छोटी ई कहते हैं। उसके साथ अभी हम आगे पढ़ने के बाद बताएँगे कि इसका उच्चारण हमें कैसे करना है, कैसे बोलना है, ई कैसे बोलना है और ई कैसे बोलना है। तो ई से ईंट, ये देखिए क्या है, उ से उद्यान। हम लोग जल्दी से बोलते हैं इसको, हम लोग कहते हैं ना, कभी-कभी घर में भी पढ़ते हैं, मैम भी पढ़ाती हैं तो कहती हैं छोटा उ से उल्लू पढ़ाती हैं। अभी इस पिक्चर में क्या है, उ से उद्यान। जब हम लोग दादाजी के साथ घूमने जाते हैं, माँ के साथ जाते हैं, भैया के साथ जाते हैं, तो कहाँ जाते हैं? उद्यान मीन्स बागीचा, खेलने, जहाँ खेलते हैं। ये देखिए बहुत सारी चीजें, पेड़ पौधे, बहुत सारे लोग भी बैठे हैं, टहल रहे हैं, कुछ लोग लेट गए हैं। इसमें हम लोग खेलते भी हैं, फुटबॉल खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं। उ से उद्यान, ऊ से ऊंट, जैसा कि इसके पहले भी हम लोगों ने कई सब्जेक्ट में पढ़ा है, ऊंट रेगिस्तान में रहता है, है ना। तो ये क्या है, ऊ से ऊंट। सब लोग जल्दी से हाथ जोड़ के ऋषि बाबा को प्रणाम करिए। ऋ से ऋषि, इनको आप लोग देखे हैं कहीं क्या? सब लोग देखे हैं? अच्छा, तीन चार लोग देखे हैं, बाकी लोग नहीं देखे। क्यों, आप लोग संगम नहीं गए क्या? संगम गए हैं? अच्छा, अभी नहीं गए, मम्मी लेके नहीं जाती हैं। अच्छा, कभी आप लोग माँ से बोलिएगा कि माँ हमको संगम ले चलिए या किसी मंदिर में ले चलिए, वहां पे ऋषि बाबा रहते हैं। इनकी बड़ी सी दाढ़ी होती है, बड़ा सा बाल होता है, यहाँ जूड़ा बनाए रहते हैं, बहुत आध्यात्मिक होते हैं। और बच्चों बहुत ही अच्छी अच्छी बातें भी बताते हैं, आशीर्वाद भी बहुत अच्छा देते हैं। तो ऋ से ऋषि, ये तो सबके पास है, किसके पास नहीं है? सबके पास है। अरे वाह, देखिए जरा कहाँ है। हाँ, बहुत सुंदर, वेरी गुड। ए से एड़ी। बच्चों अगर हमारे पास एड़ी नहीं रहेगा ना, तब तो हमारे ये पूरे शरीर का कोई मतलब नहीं है, चल ही नहीं पाएंगे, स्कूल ही नहीं आ पाएंगे। तो हमको अपने पैर की सुरक्षा भी करनी होती है। वो सुरक्षा कैसे होती है? हम लोग पहनते हैं ना, जूता पहन के आते हैं, चप्पल पहन के आते हैं। तो ये क्या है? ए से एड़ी। देखिए यहाँ पे बनाया गया भी है एरो की एड़ी इसी पार्ट को कहते हैं। ये सब उंगलियां हैं, इसको हम लोग एड़ी कहते हैं।
अब ये क्या है? ऐसे ऐनक। कौन कौन पहनता है? अभी बताइए कौन पहना है? अरे वाह, थैंक यू. अभी मैं पहनी हूँ, मैम पहनी है। ऐसे ऐनक। आप लोग पहनते हैं क्या इसको? अच्छा, जब आप घूमने जाते हैं धूप लगती तो पहनते हैं। वेरी गुड, बहुत सुंदर। फिर से एक बार हाथ जोड़िए। कौन आ गए? हाँ, जब हम लोग वंदना में जाते हैं ना तो देखते हैं बीच में एक चित्र लगा रहता है, ओम। ओ से ओम। ये किस भगवान के लिए है? हाँ, वेरी गुड, शंकर भगवान के लिए है। शंकर भगवान के लिए हम लोग मंत्र में ओम नमः शिवाय बोलते हैं ना, तो ये ओ से ओम है। ये तो माँ आ गई। कौन आ गया? अच्छा बताइए, माँ आ गई कि मैम आ गई? वेरी गुड, माँ आ गई, बहुत अच्छा। ये औ से औरत, जैसा कि अभी हम लोग इसके पहले सबसे पहली क्लास में पढ़े थे हम लोग, औरत, माँ औरत होती हैं, बिंदी लगाती हैं, चूड़ी पहनती हैं और आपके लिए बहुत सारा कार्य भी करती हैं, खाना बनाती हैं, कपड़े धोती हैं। तो औ से औरत क्या होता है? एक बार बोलिए, औ से औरत। वेरी गुड। ये क्या है? औ के बाद अंग से अंगूठी। अच्छा, आप लोगों में से कितने लोग अंगूठी पहने हैं? कोई नहीं। ओहो, कोई बात नहीं, अभी आप छोटे हैं ना, इसलिए अभी अंगूठी नहीं पहनना है। अच्छा, आपने कभी अपनी मैम को देखा है क्या? माँ को देखा है अंगूठी पहनते? देखा है? गुड। अच्छा, अंगूठी कहाँ पहना जाता है? उंगली में? हाँ, ये देखिए, दिख रहा है, ये अंगूठी है, ये अंगूठी है, फिर यहाँ भी देखिए ये अंगूठी है, ये अंगूठी है। इसको हम लोग उंगली में पहनते हैं। अंग से अंगूठी। और अह मने कुछ नहीं, अह मतलब कुछ नहीं होता है। ये देखिए, यहाँ भी कुछ नहीं है, यहाँ भी कुछ नहीं है। कोई पिक्चर ऐसी ब्लैक बोर्ड पे नहीं बनी है जिसको हम ये दिखा सकें कि अह मतलब भी कुछ होता है। सारे अक्षर के साथ कुछ ना कुछ चित्र था ना, लेकिन इस अक्षर के साथ इस ब्लैक बोर्ड पे देखिए, ये ब्लैक बोर्ड है, अह के बाद कोई चित्र ही नहीं बना है। तो अह मने कुछ भी नहीं। एक बार ताली बजाइए सब लोग। वेरी गुड अभी बच्चों, हम लोग इसको ऐसे चित्र के साथ देखें और आपकी पुस्तक में भी बना है। लेकिन हम लोग वही चीज़ देखते देखते देखते, पढ़ते पढ़ते क्या हो जाते हैं? बोर हो जाते हैं ना? तो हम लोगों को कुछ अलग सा भी पढ़ना चाहिए। पढ़ना चाहिए। जैसे मैम आपके साथ एक्टिविटी करती है ना, एक्टिविटी रूम में जाके तो ये देखिए आप लोगों ने क्या क्या बनाया है, हम सब इकट्ठा करके रखे हैं। हाँ आपको पता है? अच्छा आपको पता है कि मैम सब रख ली हैं, इसीलिए रख लिए हैं कि कभी कभी आपका लिखने का, पढ़ने का मन नहीं करेगा तो हम लोग इन सब चीज़ों से पढ़ेंगे। इसमें देखिएगा कुछ अलग अलग भी चित्र हैं। जैसे अभी हम लोग ई से इमरती पढ़े हैं, लेकिन अभी जो हम दिखाएँगे उसमें कुछ और दिखाएँगे तो एक बार हम लोग इसका अभ्यास कर लेंगे। अ से अ से अनार, सब लोग बोलिए अ से अनार, वेरी गुड। ये देखिए यहाँ अक्षर है और यहाँ अक्षर के साथ चित्र भी है। सब लोग ध्यान से देखिएगा, अभी ये एक्टिविटी फिर से हमें करनी है। चलिए दूसरा देखिए, आ से आम, क्या है? आ से आम, वेरी गुड। अब देखिए हम लोग पुस्तक में क्या देखे थे? ई से इमरती देखे थे ना, लेकिन हम लोगों ने बनाया क्या है? ई से इमली, क्या बनाए हैं? ई से इमली। अगला है, आपने यहाँ पे पुस्तक में ई से ईंट देखा था, हम यहाँ क्या दिखा रहे हैं? ई से ईख। अब देखेंगे ऊ से उद्यान देखे थे ना आप लोग, और यहाँ क्या देखेंगे? ऊ से उल्लू। आप लोगों ने अच्छा बताइए, ऊ से क्या देखा था यहाँ पे? ऊँट। अब बताइएगा क्या है? अरे वाह, ऊ से ऊन, जिसका स्वेटर बनता है। री से ऋषि बाबा, ए से एड़ी। सब लोग इधर देखिए, कौन नहीं देख रहा है? ऐसे ऐनक। अभी हम लोगों ने ओ से क्या देखा था? भूल गए? तो जल्दी से बुक में देखिए फटाफट। ओ से ओम देखे थे हम लोग, इसमें क्या है? ओ से ओखली। आपके घर में है क्या? इससे क्या करती हैं माँ? अदरक कूटती हैं, चाय में डालती हैं। अरे वाह, ओ से ओखली।
और औ से औरत, ये तो हम लोग देखे ही हैं। अंग से अंगूर, हम लोगों ने यहाँ क्या देखा था? अंग से अंगूठी, लेकिन हम क्या दिखा रहे हैं? अंग से अंगूर। और बच्चों जैसे अह में कुछ नहीं ना, वैसे इसके साथ भी कोई पिक्चर नहीं है, ठीक है ना? तो हम लोगों को अ से अह तक का स्वर याद करना है, इसके साथ पिक्चर भी पहचानना है और एक छोटा सा हम लोग इसके साथ गीत गाएंगे और उसको याद करेंगे। तो मेरे साथ बोलना है सबको, ठीक है ना? पहले तो देख लीजिए यहाँ पिक्चर किस किस चीज का बना है। अनार, इंजन, हाथी, आम, स्वेटर, अंगूर। इसमें जो गीत हम बोलेंगे इसमें बहुत सारे पिक्चर नहीं है। उस चित्र को आप माँ से कहिएगा, जब आप गीत सुनाइएगा तो माँ से कहिएगा कि माँ ये वाला चित्र तो इसमें नहीं है, किताब में नहीं है, आप मुझे इसका चित्र दिखाइए। अगर माँ नहीं दिखाएंगी तो कल हम आपको दिखाएंगे, पक्का? चलिए अब मेरे साथ बोलेंगे। अनार में है मोती से दाने, सब लोग बोलिए एक साथ। अनार में है मोती से दाने, आम लगे हम झटपट खाने। इंजन खींच रहा है गाड़ी, ईख चूसता है पनवाड़ी। सब लोग को बोलना है एक साथ। उस तरह से बनते हैं बाल, ऊनी स्वेटर पहने लाल। ऋषि करते इस स्वर का ध्यान, एक तारा पे गाते गान। एरावत की देखो शान, ओखल में कूटेंगे धान। औजारों का यह है काम, अंगूरों से होते लाल। अह कर हा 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 हा, क्योंकि अह के लिए जैसे कोई चित्र नहीं है, वैसे ही अह के लिए कोई वाक्य नहीं है। अह के लिए हमें क्या करना है? सिर्फ हा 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 करना है। तो सब लोग एक बार हाथ ऊपर करेंगे, पुष्प वर्षा करेंगे और जोर से ताली बजाएंगे। सारे बच्चों को अच्छा लगा इस गीत को सुन के? अच्छा लगा? वेरी गुड। आज की क्लास में हम लोगों ने अ से अह तक के स्वर को चित्र के माध्यम से देख लिए हैं और कुछ एक्टिविटी भी हमने यहाँ पे कुछ टीचिंग सेट मटेरियल भी दिखाया आपको, आपने इसके माध्यम से भी देख लिया है। अब आप घर पर जाइएगा, जो हम लोगों ने गीत गाया है, उसमें पुस्तक में जो चित्र नहीं है, उस चित्र को माँ से कहिएगा, माँ दिखाएँगी और माँ, पापा पूरे परिवार को गीत को सुना दीजिएगा। सभी बच्चों को नमस्ते, थैंक यू, बाय बाय, ढेर सारा प्यार। फिर हम लोग कल मिलेंगे।